बजट ना काफ़ी इंक्रीज़ हो गया है तो अब कहीं ना कहीं पे कॉस्ट कटिंग करनी है। इस चक्कर में हमने fall ceiling को अवॉइड कर दिया, बट चाहते हैं कि fall ceiling के बिना भी जो घर की लुक एंड फील है ना, वो काफ़ी ज़्यादा लग्जरी आ जाए। तो येस गाइस, ऐसा हो सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आज हम इसी बारे में बात करने वाले हैं कि कैसे हम बिना fall ceiling के अपने घर को काफ़ी अच्छे से हाईलाइट कर सकते हैं। बस हमें राइट लाइट चूज़ करनी है। कौन कौन सी ऐसी लाइट्स हैं जो मार्केट में आती हैं जो बिना fall ceiling के घर के अंदर इंस्टॉल हो सकती है, उनका क्या यूज़ रहता है, कौन सी लाइट किस पर्पस के लिए यूज़ होती है, आपको उन लाइट का यूज़ कब और कहाँ करना है एंड कैसे करना है, बहुत डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। हम स्टार्ट करते हैं पैनल लाइट के साथ। तो जैसा कि मैं हमेशा बोलती हूँ कि घर के अंदर पैनल लाइट का यूज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बिकॉज वो एक ऐसी लाइट है जो एक साथ स्प्रेड आउट होती है, आपके पूरे आपके पूरे रूम को एक साथ लाइट अप करती है। तो मैं अगर बात करूँ विदाउट fall ceiling वाले ऑप्शन में, तो we have surface panel light जो कुछ ऐसे दिखाई देती है एंड इसका सेम यूज़ है जो पैनल लाइट का यूज़ होता है। ये लाइट एक साथ स्प्रेड आउट होती है जिसकी वजह से हमारी जो एक्टिविटीज़ हैं वो हम ईजिली परफॉर्म कर सब पाते हैं। बिकॉज मेरा मानना है कि डिज़ाइनिंग इज़ नॉट अबाउट कि आपका घर सिर्फ हाईलाइट हो, आपको उस घर में रहना भी है, तो जो प्रैक्टिकल चीज़ें हैं वो भी आपके घर में होनी चाहिए। तो पैनल लाइट एक ऐसी लाइट है जो आपकी एक्टिविटीज़ को प्रैक्टिकल बनाती है। ये वो अमाउंट ऑफ लाइट आपको देती हैं जो जिसकी वजह से आप चीज़ें ईजिली परफॉर्म कर पाते हो। तो जो ये लाइट्स हैं ये आप ईजिली यूज़ कर सकते हो अपने लिविंग एरिया में, डाइनिंग एरिया में, बेडरूम में एंड किचन के अंदर। इसमें बस छोटा सा डिफरेंट है, जो fall ceiling वाली लाइट आती है वो कंसील हो जाती है ceiling के अंदर, और जो हमारे पास surface light आती है इसमें जो ये रिम दिख रहा है ना आपको, ये रिम हमें दिखाई देता है। अब जो ये रिम है ना, ये बहुत सारे वेरिएंट में अवेलेबल है मार्केट के अंदर, मोटा पतला स्लिम बहुत सारे वेरिएंट में अवेलेबल है। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हो। मैं बात करूँ शेप की तो राउंड शेप भी आता है, स्क्वायर भी आता है एंड इवन हेक्सागन भी आता है। तो शेप भी आप अपने अकॉर्डिंग डिसाइड कर सकते हो, चूज़ कर सकते हो। एंड सारे ही वॉच में अवेलेबल है एंड तीनों ही कलर टेम्परेचर में भी आता है, like warm white, cool white and natural white. तो आप इसको अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं एंड जो लुक एंड फिनिश है वो काफ़ी अच्छी देती है। मतलब जो जो हम ceiling में पैनल लाइट लगाते हैं ये उसका रिप्लेसमेंट है बिना ceiling के पैनल लाइट। लुक इफेक्ट सब कुछ सेम है, बस इतना फ़र्क है कि वो कंसील हो जाती है और इसमें हमको रिम दिखाई देती है। मैं बात करूँ स्टार्टिंग प्राइस की तो ये स्टार्टिंग हो जाती है फोर हंड्रेड फाइव हंड्रेड रुपीज़ से एंड जैसे जैसे आप ब्रांड में जाते रहोगे, जैसे जैसे अपने वॉट बढ़ाते रहोगे तो इनका जो कॉस्टिंग है वो बढ़ती रहेगी। तो अब हम बात करते हैं spot light की कि हम सरफेस में क्या कौन सी light as a spot light use कर सकते हैं। तो गाइस काम डाउन, हमारे पास उसके लिए भी बहुत सारे ऑप्शंस है। तो मेरे पास फर्स्ट ऑप्शन है ये सरफेस स्लेंडर लाइट, देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लगती है।
एंड इसका मेन काम है कि focus करना। तो जहाँ पे भी आपको अपना कुछ भी focus करना है, फर्नीचर हो गया, पेंटिंग हो गई, लाइटिंग, कुछ भी focus करना है, तो वहाँ पे आप ये स्लेंडर लाइट यूज़ कर सकते हो। लुक एंड फील बहुत ही लग्जरियस है। आपने अक्सर ये लाइट देखी होगी बड़े बड़े होटल्स के अंदर या फिर कैफ़ेज़ के अंदर। ये हम interior में घर में भी यूज़ करते हैं। लुक एंड फील बहुत अच्छी आती है एंड दोनों ही काम हो रहे हैं, आपकी fall ceiling भी नहीं हो रही है एंड जो आपको लुक मिल रही है लाइटिंग से वो बहुत ही हाई एंड मिल रही है। ये बहुत सारे कलर्स में आती है। मैं आउटर बॉडी की बात करूँ तो ब्लैक एंड वाइट में आती है और मैं इनर की बात करूँ तो जो ये आपको ग्लास दिख रहा है ये rose gold, golden, silver, black, white सारे ही कलर्स में अवेलेबल है। लुक एंड फिनिश बहुत ही अच्छी है, बट ये थोड़ी सी कॉस्टली है। इसकी स्टार्टिंग होती है six hundred to seven hundred rupees से और ब्रांड के अकॉर्डिंग थोड़ी सी और महंगी होती जाती है, बट बहुत अच्छा focus बनाती है वो। जैसे कि हमारी सी ओ बी लाइट ऐसे वी बनाती है वैसे ही सेम ये इफेक्ट देती है। एंड इसको इंस्टॉल करना बहुत ही इजी है। सीधा सीधा स्लैब में आप इंस्टॉल करा सकते हो एंड लगने के बाद आपकी fall ceiling की खूबसूरती और ज़्यादा बढ़ा देती है। आ, तो अब नेक्स्ट आता है adjustable cylindrical light. Yes guys, adjustable भी आती है। इसके अंदर बस इतना ही फ़र्क है, आप इसके एंगल सेट कर सकते हो, बिकॉज कई बार क्या होता है ना कि एक लाइट जब ऐसे लगे तो उसका वी सिर्फ नीचे बन रहा होता है, बट हम चाहते हैं कि नहीं कोई एंगल पे वी बने, तो उस केस में आप एडजस्टेबल यूज़ कर सकते हो। इसके जो एंगल है वो 60 डिग्री टू 180 डिग्री आप आसानी से एडजस्ट कर सकते हो। जैसा भी आपको एंगल चाहिए, जहाँ पे भी आपको focus कराना है वहाँ पे आप इसका focus आसानी से बना सकते हो एंड लुक एंड फिनिश बहुत ही अच्छी आती है। ये भी black body and white body में अवेलेबल है एंड कलर टेम्परेचर तीनों ही अवेलेबल है, warm white, cool white and natural white. देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर भी लगती हैं। अब आती है double spot light. Guys, double spot lights are like कि अगर आपने अपने घर में ये इंस्टॉल करा दी ना तो आपको कुछ और करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि ये इतनी सुंदर लगती हैं। जस्ट लुक एट दिस, ये बहुत ही अच्छी लगती है, सुंदर, और आपके interior को ही ना ये एक नई टर्म दे देगी। लाइक आपने पूरे घर में कुछ भी नहीं कराया है ना और सिर्फ ये लाइटिंग यूज़ करी है, ट्रस्ट मी आपका घर किसी भी फाइव स्टार होटल से कम नहीं लगेगा, बिकॉज इस लाइट का इफ़ेक्ट बहुत ही अच्छा है और साथ साथ इसकी लुक भी बहुत अच्छी है। तो कई बार क्या होता है ना कि हमें ना लाइक मेरा लिविंग रूम है, मुझे वहाँ पे पैनल लाइट नहीं चाहिए, सिर्फ spot light चाहिए एंड अमाउंट ऑफ लाइट भी काफ़ी अच्छा होना चाहिए, तो उस केस में आप ये डबल spot light यूज़ कर सकते हो। इसका जो लाइट का अमाउंट है वो भी काफ़ी अच्छा मिलेगा और साथ साथ आपका घर के अंदर एक focus बना रहेगा।
ये भी सेम वी बनाती है, इसका काम है सिर्फ focus करना, लाइक आपका पैसेज एरिया हो गया, आप वहाँ पे इसको यूज़ कर सकते हो, आपका लिविंग एरिया हो गया। आई आई ऑलवेज प्रेफर कि आप इसको लिविंग एरिया और पैसेज में यूज़ करो, लुक एंड फील बहुत अच्छी आती है। एंड रही बात आपका मास्टर बेडरूम है तो आपको सिर्फ एक वॉल हाईलाइट करनी है, तो आप बीच में सिर्फ एक सिंगल दे दो, तो मतलब सिंगल दो हो गए, तो बहुत सुंदर लगती है एंड इफेक्ट काफ़ी अच्छा और काफ़ी सुंदर बनाती है। ये थोड़ी सी कॉस्टली आती है, इसकी प्राइसिंग स्टार्ट होती है 800 टू 900 रुपीज़ के आसपास एंड तीनों ही वेरिएंट में आती है, warm white, cool white and natural white. देखने में गाइस बहुत अच्छी लगती है, trust me. Like false ceiling नहीं कराया है बट थोड़ा अमाउंट अगर लाइटिंग पे डाल दिया ना तो आपके घर को एक बहुत ही अच्छा लुक मिल सकता है। अब हम बात करते हैं track light की। तो track light तो बहुत ईजी है समझना, तो हमारे पास सरफेस track light भी अवेलेबल है जो ईजिली आपके स्लैब में फिक्स हो जाती है, स्क्रू से फिक्स होती है। इंस्टॉलेशन बहुत ही ईजी है, लाइक जितनी भी surface light है वो सीधा सीधा स्लैब में आपका इंस्टॉल होती है एंड सबकी इंस्टॉलेशन बहुत ही ईजी है। एंड मैं एक और चीज़ बोलूँगी, अगर ना आपने प्लान किया है कि आपको फॉल सीलिंग नहीं करानी है तो उस केस में ना जब भी आपका घर बन रहा हो तो हमेशा ट्राई करो कि स्लैब में ना एक्स्ट्रा इलेक्ट्रिकल वायर्स आपने छोड़ी हो, हो ताकि ना बाद में, क्योंकि बाद में तो आप स्लैब में तो झिरी नहीं काट सकते, तो आपको ओपन वायर छोड़नी पड़ती है। तो ओपन वायर देखने में थोड़ी गंदी लगती है, तो उसके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन यही है कि जब का जब भी आपका लेंटर डल रहा हो ना उस टाइम पे आप अपनी स्लैब में हमेशा Electrical Points छोड़ो एंड ये पहले डिसाइड कर लो कि आपको फॉल सीलिंग करानी है या नहीं करानी है। फर्स्ट टाइम इस चैनल पर आए हैं एंड कंटेंट थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो do like, share and subscribe, that means a lot to us. अब हम बात करते हैं track light की। लुक एंड फील अगर आप देखो तो सेम है जैसी हमारी नॉर्मल track light आती है, बस इतना ही फ़र्क है कि ये सरफेस पे इंस्टॉल हो जाती है एंड लुक एंड फील काफ़ी अच्छी आती है। वही black body and white body दोनों ही अवेलेबल हैं एंड बस इसमें इतना ही फ़र्क है कि ऊपर एडेप्टर आपको दिख रहा होगा एंड नीचे ये आपके तीन चार पाँच जितने भी आपको track light यूज़ करनी है उसके अकॉर्डिंग वो हो सकती है। इसका भी मेन पर्पस यही होता है कि आपको कहीं पे भी focus बनाना है तो आप वहाँ पे focus बना सकते हो। एंड बेसिकली मैं प्रेफर करती हूँ कि जब ना आपको एक जगह रह के दो जगह focus बनाना हो कि लाइक आपको एंगल सेट करने हो कि आधा focus इधर जाए और आधा focus उधर जाए, तो उस केस में आप track light यूज़ कर सकते हो। बट ना track light के साथ कभी भी ओवरडू मत करना, इसको बहुत लिमिटेड अमाउंट में यूज़ करना ताकि देखने में बहुत खूबसूरत लगे, आपके घर का जो interior है वो हाईलाइट कराए। बट कभी-कभी ऐसा ना लगे कि आप पूरे में track light है एंड बिकॉज आप इसको सरफेस पे यूज़ करने वाले हो तो आपको इसका जो ट्रैक है वो विजिबल होगा, लाइक वो उसकी जो डेप्थ है वो आपको नज़र आएगी। तो वो समहाउ ना कभी-कभी बहुत ज़्यादा लगता है कि आपने बहुत ओवरडू कर दिया, सीलिंग को बहुत हैवी कर दिया। इसलिए सरफेस में ना छोटे ट्रैक यूज़ करना ताकि सिर्फ एक वॉल हाईलाइट करनी हो सिर्फ उतने ट्रैक वो ज़्यादा सुंदर लगते हैं। पूरी फॉल सीलिंग पे ट्रैक मत लेके जाना।
And next is surface profile light. Yes guys, surface profile light भी आती है एंड उसका भी सेम ही है कि जो उसकी प्रोफाइल होती है, जो थिकनेस होती है वो आपको दिखाई देती है। एंड इसको आप सस्पेंडेड भी यूज़ कर सकते हो, मतलब कि वायर लगा के स्लैब से हैंग थोड़ा सा सात आठ नौ इंची हैंग करा के इसको यूज़ कर सकते हो। ये वाली लाइट हम अक्सर यूज़ करते हैं ऑफिस में, हॉस्पिटल्स में, स्कूल्स में। घर में हम कम यूज़ करते हैं, अगर करते भी हैं तो सिर्फ डाइनिंग के ऊपर यूज़ करते हैं, इससे उसको यूज़ नहीं करते हैं। तो आई एडवाइस कि आप घर के अंदर इसको यूज़ मत करना, आप कमर्शियल प्लेसेस पे इसको यूज़ कर सकते हो। एंड नेक्स्ट आती है सरफेस magnet light. तो ये इसका सरफेस magnet light भी अवेलेबल है। लाइक इसका भी सेम ट्रैक आप ट्रैक है वो सीधा इंस्टॉल होता है आपकी स्लैब में। उसके बाद जो आपकी एन नंबर ऑफ लाइट्स इसमें आप फिट करा सकते हो, track light हो गया, लीनियर लाइट हो गया, ये भी काफ़ी अच्छा लुक एंड फील दे देती हैं। बस सबका एक ही चीज़ है कि जो आपकी वायर है ना वो स्लैब में होनी चाहिए। तो क्यों फिर अगर आपने बाय चांस आपके पास वायर नहीं है या फिर कोई फ्लैट है या कुछ ऐसा है तो आपको वायर नज़र आएगी। तो उस केस में मैं एडवाइस करूँगी कि आप एटलीस्ट दो इंची पीओपी चढ़ा के एटलीस्ट वायर को छुपा दो, बिकॉज वायर ना लाइक कमर्शियल प्लेसेस में दिखती हुई बहुत अच्छी लगती है, बट रेसिडेंशियल में वो कभी-कभी ना बहुत ओवरडू लगता है। बिकॉज जब आप सोते हो ना और आपकी सीलिंग आपको हैवी लगे, बहुत सारी वायर्स जाती हुई लगे, तो आपको इंटरप्शन, आपको खुद से वो कुछ लगा कि बहुत हैवी चीज़ आपके सर के ऊपर है। इसलिए मैं ओपन वायर ये सब कुछ कभी भी ना बेडरूम्स में एडवाइस नहीं करूँगी, बाकी कमर्शियल में आप कर सकते हो। एंड ट्राई करो कि अगर फॉल सीलिंग नहीं करानी है ना तो वो बहुत पहले डिसाइड कर लो। एंड स्लैब के अंदर हमेशा एक्स्ट्रा वायर दो, ताकि कल, कल को आपका माइंड चेंज होता है फॉल सीलिंग को लेके तो एटलीस्ट आपके पास एक ऑल्टरनेटिव ऑप्शन है अपने घर को डिज़ाइन करने के लिए। So guys, that's all for the video. I hope do like it. If you do so, the channel को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you guys for watching.